नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं संदीप बिश्नोई आपके लिए लेके आया हूं आज एक अरंडी की वीडियो। वीडियो में जो वैरायटी देख पा रहे हैं, सरकारी अनुसंधान केंद्र द्वारा तैयार किया गया बीज है और बहुत ही उच्च गुणवत्ता युक्त बीज है। और सर्वप्रथम मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले अरंडी की क्वालिटी दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ से इसकी डोडी को देख पा रहे हैं, तकरीबन दो से ढाई फीट लंबी ये इसकी डोडी है। कैमरामैन से कहूँगा कि क्लियर दिखाएं, क्योंकि ऊपर की जो डोडी का जो साइज़ है और नीचे के जो डोडी का साइज़ है दोनों इक्वल है, यानी कि एक जैसी साइज़ है। और ये आप जैसे कि एक सूखी हुई देख पा रहे हैं, पूरी ये लाइन देख पा रहे हैं, पूरा बीज भरा पड़ा, जिस तरह से मक्की का सिट्टा होता है उसी तरह से फुल भरा पड़ा है। यानी कि एक अच्छी उच्च गुणवत्ता युक्त आपको अरंडी की वीडियो इसमें मिलने वाली है। हम बीज की चर्चा करेंगे कि कौन सी कंपनी का ये बीज है, कहाँ से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं और कहाँ कहाँ इसे लगा सकते हैं, कितना उत्पादन हो सकता है और कितना लाभ मिल सकता है। तो ये जो वैरायटी है ये हमारे मित्र हैं Sunil ji, agriculture expert YouTube channel से, उन्होंने अपने खेत में लगाई हैं और आज हम इत्तेफाक से इनके यहाँ आए हुए थे, हमने देखा तो ये एक बिरानी खेती है, यानी कि बिना भूमि बिना पानी की असिंचित खेती है, यानी कि बारिश पर निर्भर करती है, जितनी बारिश हुई उसके अनुसार इसमें उत्पादन हो जाता है। हालांकि अभी इसकी एक भी तुड़ाई नहीं हुई है, अभी इसकी तुड़ाई होनी है, यानी कि आज या कल इन्होंने तुड़ाई शुरू कर देनी है। तो हम भिवानी हिसार मेले से आए थे, उसके आते वक्त हम रास्ते में इनके यहाँ रुके और हमने इनका खेत देखा, हमें शानदार वैरायटी लगी, हमने पूछा तो इन्होंने बताया। तो आगे अपने इस वीडियो में सुनील जी से इंटरव्यू लेंगे, उनसे पूछेंगे कि इन्होंने वैरायटी कहाँ से ली, कितना बीज लगाया, कैसे इसका उत्पादन लें, सारी जानकारी के लिए अपने साथ हैं। तो सुनील जी, आप हमें ये बताओ कि आपने वैरायटी सर्वप्रथम ली कहाँ से?
सुनील जी। जी संदीप भाई, सबसे पहले तो आपका हार्दिक आभार कि आप हमारे यहाँ पहुँचे और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं सुनील मलिक। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, आप जो अरंडी की ये वैरायटी देख पा रहे हैं, ये अहमदाबाद गुजरात की वैरायटी है, D C H one double seven, D C H एक सौ सत्तर, और काफ़ी अच्छी वैरायटी है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
इसका मैं बात करूं, अगर मेरे यहाँ अगर बात करूं मैं मेरी ज़मीनों में, तो पिछले दस साल से यहाँ पे काश्तकार इसकी खेती कर रहे हैं।
ठीक है,
तो लगभग अगर बात करें नहरी क्षेत्र की, तो नहरी के अंदर अगर मौसम साथ दे दे, प्रकृति की मार ना पड़े, जैसे सर्दी जो विंटर अटैक है वो ना हो, तो लगभग बीस क्विंटल पर एकड़ तक ये उत्पादन देती है।
ठीक है,
अगर अपने बात करें, कुछ किसान ऐसे भी हैं जो छः महीने की खेती करते हैं, बाद में गेहूँ या सरसों लगा देते हैं, तो छः महीने की खेती में ये लगभग आठ क्विंटल पर एकड़ का जो है प्रोडक्शन देती है।
ठीक है,
अब मैं आपको बताऊं इसको जैसे लगाने का तरीका, तो जैसे अभी सरसों खड़ी है, जो किसान सिर्फ छः महीने की खेती करेंगे वो इसको सरसों वाले खेत में लगाएंगे ताकि इसको अपने अक्टूबर में इसकी कटाई हो जाए और इसको ज़मीन में मिला करके सरसों भिजा दे फिर।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है,
और जो किसान इसको बारह महीने की खेती करेंगे ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए, वो इसको लगाएंगे जून जुलाई में, मानसून काल में।
ठीक है, ठीक है,
अगर अपने लगाते हैं इसको समर सीजन में, यानी जैसे मार्च और अप्रैल में, तो इसको अपने अक्टूबर में कटाई हो जाएगी और ये लगभग आठ क्विंटल की पैदावार देती है।
ठीक है।
अगर इसको एक साल के लिए लगाते हैं किसान भाई तो इसको जून जुलाई में बरसात शुरू होने पर लगाते हैं और जैसे आगे ये मार्च अप्रैल में अपना फिनिश करेगी सारा।
ठीक है।
तो इसका जो ज़्यादा प्रोडक्शन है वो विंटर के अंदर आता है, जैसे सर्दी में। अभी आप देख रहे हैं इसके सिट्टे का साइज़ भी बड़ा है, तो हाँ नए फुटान भी देखो आप कितने ज़्यादा में है।
बिल्कुल बिल्कुल, अभी नए भी फुटान इसके जारी हैं।
तो ये जैसे आगे मार्च अप्रैल तक अपना फ्रूटिंग सारा कंप्लीट कर लेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है।
तो मुख्य बात ये है कि अगर आप इसका ज़्यादा प्रोडक्शन लेना चाहते हैं तो इसको एक साल की खेती के लिए आप कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप जैसे आठ क्विंटल भी कम नहीं होता, अगर अपने को ये मान के चलिए आज के टाइम में ग्वार है या बाजरा इत्यादि है तो उनके भाव भी नहीं है। अगर प्रोडक्शन होता है तो दो ढाई क्विंटल में आजकल ग्वार रह जाता है। उसकी जगह अगर अपने इसको अरंडी को लगाएँ, मान के चलिए आप आठ को भी छोड़िए छः क्विंटल भी हो जाता है तो मौके का भाव भी बासठ सौ तिरसठ सौ है, यानी लगभग चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ की कमाई आपको मिल जाती है।
बिल्कुल जायज़ बात। ठीक है।
दूसरी तरफ जैसे पिछले साल कॉटन के अंदर पिंक बॉलवर्म गुलाबी सुंडी आ गई, लोगों को मतलब खेत रोटावेटर से बाना ही पड़ गया था, तो उत्पादन काफ़ी हद तक प्रभावित हुआ।
ठीक है।
ऐसे में अब की बार हरियाणा के अंदर भी अरंडी की बिजाई खूब होगी, लोगों का खूब रुझान है कि अब की बार अरंडी लगाएंगे। एक कहीं ना कहीं एक और चीज़ मैं संदीप जी आपको बताऊं, अरंडी एक ऐसी फसल है ज़मीन की गुणवत्ता को भी बढ़ाती है, यानी इसकी पैदावार अगले साल अपने को और ज़्यादा मिलेगी अरंडी वाले खेत पर, क्योंकि इसका जो पत्ता है वो ज़मीन पे जड़ेगा, इसकी खाद लगती है।
ठीक है।
या फिर इसको जैसे आपने फ्रूटिंग सारी ले ली, इसके बाद इसको ज़मीन में मिला देते हैं रोटावेटर से, तो इसकी एक हरी खाद के रूप में भी ये काम करती है।
ठीक है।
जी।
अब अपने बात कर लेते हैं कि इसका बीज आपने कहाँ से लिया?
मैंने अहमदाबाद गुजरात की वैरायटी है और पुसा न्यू दिल्ली हिसार से ही इसका बीज जो मेले में वहाँ पे लिया था, और आप ऑनलाइन भी इसका मंगवा सकते हैं, वहाँ से मिल जाता है।
ठीक है। तो <clears throat> आपने वहाँ से ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं, ये बताया ऑप्शन।
हाँ
ठीक है। अब बात करते हैं कि एक एकड़ में इसकी बीज की मात्रा कितनी लगेगी?
इसका जी संदीप जी भाई एक किलो की पैकिंग आती है और ये लगभग आप एक एकड़ से लेकर डेढ़ एकड़ तक बिजाई कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी जो सीड ड्रिल मशीन है वो कैसी है।
ठीक है।
अगर उसकी सेटिंग अच्छी है तो आप इसको डेढ़ एकड़ में भी लगा सकते हैं। इसका कंपनी रिकमेंड करती है जो यूनिवर्सिटी है वो कि 800 ग्राम बीज आप एक एकड़ में लगाओ, जिससे लाइन से लाइन की दूरी पाँच फीट और पौधे से पौधे की दूरी तीन फीट रखो।
ठीक है। ठीक है।
जी।
तो मतलब इसकी पौधे का जो फुटाव है वो ज़बरदस्त रहेगा, क्योंकि पौधे से पौधे की आपने दूरी बताई है तीन और पाँच का।
हाँ हाँ, यानी फैलाव काफ़ी होता है। ब्रांचिंग की अगर मैं बात करूँ संदीप भाई तो इसमें एक पौधे से आपको 40 से ज़्यादा फुटाव मिल जाएंगे, यानी एक पौधे पर 40-45 सिट्टे आपको मिलेंगे और काफ़ी अच्छी वैरायटी है, फैलाव में भी खूब है।
साथियों, इस वीडियो में आप ये सोच रहे होंगे कि हम इस बीज को प्रमोट कर रहे हैं, हम बीज को प्रमोट नहीं कर रहे हैं, हम वास्तव में इस बीज को प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन ये बीज सरकारी अनुसंधान केंद्रों द्वारा तैयार किया गया, किसी प्राइवेट कंपनी का नहीं है, यानी कि आपके लिए एक लाभदायक वीडियो हो सकता है अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो।
जी।
तो अब अपने बात कर लेते हैं कैलकुलेशन के तौर पे कि अगर अपने इसको एक साल भर के लिए खेत में रखें तो एक साल में कितने रुपए की इनकम ले सकते हैं अपने नॉर्मली एक एवरेज में?
हम्म। जी भाई। जी देखो संदीप भाई, मैंने जैसे आपको शुरू में ही कहा, अगर प्रकृति की ना मार ना पड़े, सर्दी से बच जाए पौधा, क्योंकि अरंडी की फसल में सर्दी का अटैक थोड़ा ज़्यादा रहता है, तो अगर सर्दी पाले की समस्या ना हो तो इसका लगभग अपने मान के चलो एन एवरेज 18 से 20 क्विंटल का प्रोडक्शन दे देगी। अगर नहरी क्षेत्र में है और अपने को मान लो महीने में या पैंतीस चालीस दिन में एक पानी अपने देते रहें तो, अगर बनानी लगा रखा है तो यही सात आठ क्विंटल का प्रोडक्शन रहता है इसका।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
जी।
और छः हज़ार बासठ सौ रुपये के नॉर्मली आज के भाव हैं जिससे हम वीडियो बना रहे हो सकते
मान के चलिए संदीप भाई, एक और मैं बता दूं, पिछले कई सालों से अगर मैं कहूं तो मेरे याद के अंदर जो चीज़ आ रही है पाँच हज़ार से प्लस ही रहा है भाव, इससे डाउन कभी नहीं आया।
डाउन कभी नहीं है।
जी।
इसमें अपने बात कर लेते हैं कीटनाशक खाद यूरिया स्प्रे क्या क्या डालना पड़ता है, खरपतवार नियंत्रण क्या कर से।
जी। देखो एक चीज़ मैं बता दूं, अरंडी की खेती में लगभग किसान जानते भी होंगे, एक चीज़ की थोड़ी दिक्कत रहती है लट की, यानी इसमें सुंडी हो जाती है बड़ी बड़ी, तो वो भी नॉर्मल है, जैसे आप लैम्डा वगैरह की स्प्रे निकालते हैं तो वो मर जाती है, लेकिन उसका जैसे जो मानसून काल है इस दौरान थोड़ा अटैक ज़्यादा रहता है, तो आपको पंद्रह बीस दिनों में अपने खेत की निगरानी रखनी पड़ती है।
ठीक है।
भी अगर थोड़ी जैसे छोटी अवस्था में सुंडी है उसी दौरान स्प्रे कर दो, दो तीन स्प्रे आप निकालते हैं तो अच्छा वो खासा हो जाता है।
ठीक है। तो सुनील भाई आप मेरे को ये बताएं कि इसमें अपने खरपतवार नियंत्रण करने की क्या विधियां रहेगी?
देखो जी, मैंने आपको संदीप भाई पहले बताया, इसमें लाइन से लाइन की दूरी अगर अपने पाँच फीट रख लेते हैं तो इसमें जैसे अपने नरमा कपास में सिलर निकालते हैं ट्रैक्टर से, तो वैसे सिलर निकाल सकते हैं, नहीं तो जैसे कुछ लोग जैसे ऊँट बैल रखते हैं तो वो अपने तिरफाड़ी निकाल के भी अपने खरपतवार रहित इसको कर सकते हैं।
ठीक है।
दूसरा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जैसे नहरी क्षेत्र में अपने पास है तो आप इसमें जैसे लगभग पैंतीस चालीस किलो प्रति बीघा के हिसाब से डीएपी या एनपी के बारह बत्तीस सोलह जो ग्रेड आती है उसकी बिजाई कर दें अगर मानसून काल में, तो फ्रूटिंग और ज़्यादा बेहतर होती है।
हम्म। ठीक है।
और अगर यूरिया की बात करें तो लगभग पंद्रह से बीस किलो यूरिया प्रति बीघा पानी के साथ इसको दे दें तो ग्रोथ और ज़्यादा बेटर रहती है।
तो साथियों वर्तमान समय में आप जो ये अरंडी की वैरायटी देख पा रहे हैं ये सरकारी अनुसंधान केंद्र द्वारा तैयार की गई है और आपको पूसा अनुसंधान केंद्र जो दिल्ली का है वहाँ आपको ये मिल जाएगी। और भारत इस अरंडी की बात करूँ तो 90 प्रतिशत दूसरे देशों में निर्यात करता है, यानी कि इसके जो भाव हैं वो डाउन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। जिस तरह से सरसों की हम बात करें, कॉटन की बात करें तो अचानक भाव बढ़ जाते हैं, अचानक भाव डाउन हो जाते हैं, इस चीज़ में वो नहीं रहेंगे। आपको एक इक्वल रेट से आपको भाव मिलने की पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। आशा करूंगा आपको एक शानदार वीडियो देखने को मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। जो साथी चैनल पर पहली बार हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और हम अंत में पूछ लेते हैं सुनील जी की ये किसानों को क्या संदेश देना चाहते हैं।
देखो संदीप भाई, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जैसा कि आप एक यूट्यूबर हो, ठीक वैसे ही मेरा भी एक छोटा सा चैनल है एग्रीकल्चर एक्सपर्ट, जिसमें जैसे लगभग दो एक लाख किसान जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल सर,
तो एक चीज़ मैं बता दूं किसान भाइयों आपको, हालांकि मैं बीएससी एमएससी एग्रीकल्चर हूं, एमएससी चल रही है, बीएससी मेरी कंप्लीट हो चुकी है, तो खेती बाड़ी का जो भी नॉलेज मैं रखता हूँ वो उसी चैनल पे शेयर करता हूँ।
ठीक है।
आप जैसे अरंडी की खेती करते हैं, बीटी कॉटन, जो भी आप खेती करते हैं सरसों वगैरह की, तो जो भी मेरे को थोड़ा बहुत पता है, अगर आपको खेती बाड़ी में कोई समस्या आती है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। और वैसे मैं चैनल के ऊपर भी वीडियो डालता रहता हूँ, तो उस समय आप उनको भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि अरंडी की खेती को लेकर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे।
तो मैं तो यही कहूँगा, जैसे अपने राजस्थान की बात करें अकॉर्डिंग टू राजस्थान क्लाइमेट, क्योंकि अपने यहाँ शुष्क एरिया है, पानी का थोड़ा अभाव रहता है, तो बरानी में जहाँ अपने बरानी जैसे अपने बात करें ग्वार लगाते हैं, तो ये सब चीज़ें लगाते हैं, वो एक डेढ़ क्विंटल की पैदावार होती है।
बिल्कुल।
भाव आजकल चार हज़ार से ऊपर नहीं जा रहे, तो मान के चलिए कि जमीन जो ज़मींदार है उसकी लागत निकालना भी मुश्किल हो जाती है। लेकिन अगर आप इसको लगाते हैं तो मात्र एक किलो बीज आपका लगना है, बिजाई करके छोड़ दो। अपने ये मान के चलो कि जून के लास्ट में अपने मानसून आता है, जुलाई अगस्त और सितंबर तीन महीने तो अपने बरसात होती है। अगर इस दौरान अच्छी बरसात हो जाए तो अपने को इससे कम से कम भी पाँच से छः क्विंटल की पैदावार आराम से मिल जाएगी।
ठीक है।
यानी जहां आपको सिर्फ पाँच हज़ार में संतुष्टि करनी पड़ रही है, वहां आप बीस हज़ार से प्लस में इनकम इससे ले सकते हो।
ले।
मतलब वैसा भी कुछ नहीं है, सरकारी जो यूनिवर्सिटी है उसका बीज है और इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत भी नहीं है। सारे जो आप सिट्टे आप खुद ने आपने देखा होगा कि सारे जो बेर है इसके जो फ्रूट साइज है सारे एक साइज के हैं। सिट्टे की जो लंबाई है वो भी काफ़ी अच्छी है, तो जो प्रोडक्शन है वो भी इसका बेहतर रहता है। तो जैसे आज मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जैसे सरसों की अपने को अगर बीज लेके आते हैं तो 800 से 900 रुपये किलो सरसों देते हैं एक किलो, और वही सरसों किसान की बिकती है कितना, पचास से साठ रुपये किलो।
हाँ। बिल्कुल।
अगर किसान उसी सरसों में से अच्छी मोटी सरसों छान के अपनी रख ले, अगले साल बिजाई करे तो क्या कहाँ दिक्कत है जी।
कोई कोई दिक्कत नहीं है।
दूसरी ठीक ऐसे ही जैसे अरंडी की मैं आपको बताऊं, जो ये बीज है सरकारी जो संस्थान है वो मात्र तीन सौ रुपये किलो में इसका बीज उपलब्ध करवा रहा है। तीन सौ रुपये में डेढ़ किलो की थैली, यानी आप चाहें तो दो एकड़ में बिजाई कर लें।
ठीक है।
लेकिन अगर आप यही बीज कोई दूसरी कंपनी का लेके आते हैं तो आपको आठ सौ रुपये तक मिलेगा।
ठीक है।
तो भाव का फ़र्क थोड़ा सा ये आ जाता है।
साथियों, आप अपने क्षेत्र के अनुसार पहले रिसर्च कर लें कि आपके क्षेत्र के लिए कौन सी वैरायटी बेस्ट रहेगी, क्योंकि सुनील भाई ने बताया कि पिछले दस वर्षों से ये वैरायटी यहाँ अच्छी खासी चल रही हैं और हम दूसरे जब क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ कुछ हमें दूसरी वैरायटियाँ देखने को मिलती हैं जो उस क्षेत्र के लिए बेस्ट रहती है।
हम्म हम्म। सर ये डिपेंड करता है कि आपकी ज़मीन कैसी है, आपका पानी कैसा है। जैसे लैंडी सॉइल है, हल्की मिट्टी है, या फिर जैसे हैवी सॉइल है, तो वहाँ वैरायटी कौन सी लगाएं। अगर मैं मेरे एरिया की बात करूँ तो ये जैसे हरियाणा टच में है, यहाँ से 10-11 किलोमीटर दूर पे हरियाणा है, तो हरियाणा पंजाब ये जो एक अपना एरिया है, यहाँ पे ये वैरायटी खूब चल सकती है।
बिल्कुल।
जो किसान भाई लास्ट ईयर जो कॉटन की खेती में मतलब मार खा गए थे, तो वहाँ ये इसको ऑप्शन के रूप में एक दो एकड़ में लगा करके अपना देख सकते हैं।
ठीक है, धन्यवाद सर।
ठीक।